पेशाब करने के बाद पानी पीना चाहिए, क्या आपने कभी इस बारे में सोचा है? नहीं तो आपको इस बारे में ज़रूर सोचना चाहिए। ऐसा इसलिए कि हर छोटी बड़ी चीज़ें हमारे स्वास्थ्य और हमारे शरीर के अंगों को प्रभावित कर सकती हैं। ऐसे में पेशाब करने के बाद या पहले आप कब पानी पीते हैं, इसका आपके शरीर पर एक गहरा प्रभाव पड़ सकता है। तो चलिए जानते हैं पेशाब करने के बाद पानी पीना चाहिए या नहीं, अगर पिएं तो कब पिएं। पेशाब करने के बाद पानी पीना आयुर्वेद और मेडिकल साइंस दोनों के हिसाब सही नहीं है। दरअसल ऐसा इसलिए कि पेशाब करने का प्रोसेस सबसे पहले आपके किडनी और ब्लैडर से जुड़ा होता है। एक तरह से समझें कि शरीर खुद को डिटॉक्स कर रहा है या फिल्टर कर रहा है। ऐसे में जैसे ही ये काम खत्म हुआ और आपने पानी पी लिया तो ये किडनी के नॉर्मल प्रोसेस को प्रभावित करता है और इससे किडनी स्टोन और यूरिन इन्फेक्शन जैसी समस्याएं हो सकती हैं। पेशाब करने के तुरंत पहले भी आपको पानी नहीं पीना चाहिए। ऐसा इसलिए कि ये ब्लैडर पर एक्स्ट्रा प्रेशर डालता है, साथ ही इससे डाइजेस्टिव पीएच भी बिगड़ सकता है, इसलिए तुरंत पहले भी इस काम को करने से बचें। ऐसे में पहले तो आपको अपनी इस आदत में सुधार करना चाहिए और पेशाब करने के आधा घंटा पहले पानी पिएं या फिर पेशाब करने के 20 मिनट बाद पानी पिएं। इसे ऐसे समझें कि किडनी और ब्लैडर फ्लश करे, फिर आराम करके और इस प्रोसेस को दोबारा शुरू करे। इससे शरीर को आराम मिलता है।